Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हिंदी का पार्ट 6, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे विशेषण और विशेष्य के बारे में एंड उसके बाद हम लोग इससे रिलेटेड एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे। तो ये जो चैप्टर हमारा, ये बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, इसमें हमें कुछ नहीं समझना। अगर आप संज्ञा और सर्वनाम के बारे में जानते हैं तो आपको विशेषण पहचानने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जिस शब्द से संज्ञा और सर्वनाम का बोध होता है, उसे क्या का बोध हो, विशेषता बताए, उसे हम लोग विशेष्य कहते हैं, और जो विशेषता बताते हैं उसको क्या कहते हैं, विशेषण। जैसे मैं कह दूं, अगर लाल घोड़ा की मैं बात करूं तो इसमें क्या है, घोड़ा हो जाएगा, क्या घोड़ा है, संज्ञा है, तो ये हो जाएगा हमारा विशेष्य, और लाल क्या हो जाएगा, विशेषता। तो काफ़ी इजी है पहचानना, बस एक लाइन में याद रखिएगा कि संज्ञा सर्वनाम क्या है हमारा, संज्ञा सर्वनाम हो गया हमारा विशेष्य, और जो गुण होता है वो हो जाएगा विशेषण। तो आइए क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करते हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। साथ ही साथ अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इन सभी विषयों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और प्लेलिस्ट में फ्री वीडियो क्लासेस देख सकते हैं। आइए बात करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से विशेष्य पद कौन सा है। विशेष्य आया तो तुरंत चले जाइए कहाँ पे, संज्ञा और सर्वनाम पे। ठीक, तो इसमें क्या है, अनुरागी है, अनादृत है, अपमानी है, अग्नि है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा, अग्नि। ठीक, तो अग्नि क्या है हमारा, विशेष्य पद है। अगला क्वेश्चन हमारा, एक प्रतिभा संपन्न छात्र का विशेषण क्या है। अब आप इसमें से ढूंढ रहे होंगे कि प्रतिभा संपन्न छात्र, तो आप ढूंढ रहे होंगे प्रतिभा संपन्न, लेकिन यहाँ पे कहीं भी आपको प्रतिभा संपन्न तो मिल नहीं रहा है। इसमें हमसे क्या पूछा है, विशेषण, तो मतलब विशेषता बता रहा हो। किसी भी छात्र की विशेषता क्या हो सकती है, वो गधा हो, पढ़ने में तेज हो, या फिर मेधावी हो। तो प्रतिभा संपन्न को अगर हम लोग एक वर्ड में लिखे तो क्या हो जाएगा, मेधावी हो जाएगा। ठीक, तो हमारा इसमें विशेषण क्या होगा, मेधावी। ठीक, कौन सा होगा, मेधावी, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला हमारा, इनमें से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है। इसमें कोई एक युग्म है जो कि विशेषण नहीं है, जैसे छोटा बड़ा, तो ये दोनों विशेषण है। हरा पीला, छोटा भाई बड़ा भाई, ठीक है, हरा कपड़ा, ठीक, पीला आम, ठीक, दो लोग तीन लोग, तो ये क्या हो गए, सभी के सभी विशेषण हो गए। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये दोनों विशेष्य है, राम और लक्ष्मण क्या है, संज्ञा, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये दोनों के दोनों विशेष्य हो जाएंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो अगला क्वेश्चन हमारा कि संख्यावाची विशेषण इनमें से कौन सा है। तो संख्यावाची विशेषण मतलब जिसमें संख्या दिया हो, तो 7 पहला ही ऑप्शन हमारा देखते ही क्या हो जाएगा, संख्यावाची विशेषण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? यहाँ पे हमको बताना है व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है। तो देखते हैं, भयभीत, निर्भीक, भीरु, भय। यहाँ पे भय विशेषण नहीं है, ठीक है। भय किसी की विशेष, भयभीत होना एक विशेषता बता रहा है, निर्भीक होना निडर की विशेषता बता रहा है, भीरु भी विशेषता बता रहा है, लेकिन भय किसी चीज की विशेषता नहीं बता रहा है। तो इसमें हमारा सही आंसर क्या होगा? Option number D. फिर हमारा लोभी विशेषण किस विधि से निर्मित विशेषण है? ठीक है, अब लोभी क्या होगा? लोभी व्यक्ति होगा ना, क्या होगा? लोभी व्यक्ति होगा। तो बताइए इसमें हमारा कौन सा आंसर सही होगा? लोभी व्यक्ति। तो यहाँ पे होगा संज्ञा विधि से, ठीक है, लोभी संज्ञा विधि से विशेषण है। फिर हमारा उत्साह शब्द का विशेषण है, तो उत्साह शब्द का विशेषण क्या होगा? इसमें हमारा उत्साहित होगा। देखिए उपसर्ग और प्रत्यय लगा के भी विशेषण बनते हैं, याद रखिएगा। अगला हमारा वाक्यों में क्रिया युक्त वाक्य कौन सा, इसमें से कौन सा ऐसा वाक्य है जो क्रिया है? पहले देखते हैं, मैं कल नहीं जाऊंगा, नहीं। उसके बाद है हमारा यह फूल सुंदर है, लड़का रोते रोते घर पहुंचा। लड़का क्या किया? रोते रोते घर पहुंचा। तो यहाँ पे क्रिया विशेषण है ना, रोते रोते घर पहुंचना क्या है? क्रिया, और ये विशेषण है, विशेषता बता रहा है लड़के की लड़का कैसे घर पहुंचा है, रोते रोते। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? Option number C. Next है हमारा कि पुस्तक में कौन सा विशेषण है, तो पुस्तक में कौन सा विशेषण होगा? यहाँ पे हो जाएगा हमारा पुस्तकीय, ना कि पुस्तकालय, याद रखिएगा। पुस्तक का विशेषण क्या बनता है? पुस्तकीय। ये कई बार एग्जाम में आ जाता है और लोग क्या टिक करते हैं? पुस्तकालय। तो हमारा सही आंसर क्या है? पुस्तकीय। फिर हमारा मदन काली पतलून पहनकर खेलने आया। मदन ने क्या किया? काली पतलून। तो अब इसमें विशेषता, पतलून की विशेषता कौन बता रहा है? काली, मतलब पतलून कैसी है? काली। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? Option number A. Next है हमारा संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? हमने पढ़ लिया है, विशेषण कहते हैं। विशेषण के भेद कितने होते हैं? तो जल्दी से बताइए इसमें हमारा सही आंसर क्या होगा? विशेषण के कुल 4 भेद होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? गुणवाचक विशेषण, जिसमें गुण बताया जाए, भला बुरा, ठीक, लंबा चौड़ा, सुंदर खराब, ये सब क्या है? गुण है। फिर संख्यावाचक है हमारा, जिसमें गिनती हो। उसके बाद आ जाता है हमारा परिमाणवाचक विशेषण, और फिर आ जाता है हमारा सार्वनामिक विशेषण, जिसमें हम लोग कहते हैं संकेतवाचक विशेषण, ठीक। अगला क्वेश्चन है हमारा कि ऐसा लड़का मैंने कहीं नहीं देखा, इसमें रेखांकित शब्द है, कहीं नहीं देखा, इसमें देखिए कोई भी रेखांकित नहीं है फिलहाल। इसमें जो हमारे साथ यौगिक सार्वनामिक विशेषण होगा, ठीक है। मैंने कहीं नहीं देखा, यहाँ पे क्या हो जाएगा? यौगिक सार्वनामिक विशेषण।
अगला हमारा निम्नलिखित में से विशेषण शब्द चुनिए। तो इसमें से विशेषण क्या होगा हमारा? मिठास होगा। ठीक है, क्या होगा? मिठास। विशेषणों की विशेषता बताने वाले को क्या कहते हैं? अगर कोई शब्द ऐसा है जो विशेषण की भी विशेषता बताए तो उसे क्या कहेंगे? उसे हम लोग कहेंगे प्रविशेषण। प्रविशेषण किसे? जो विशेषणों की ही विशेषता बता दें। नेक्स्ट है हमारा विशेष्य के पहले आने वाले विशेषण को क्या कहते हैं? तो विशेष्य के पहले जो विशेषण आता है उसको विशेष विशेषण कहते हैं। ठीक, अगला हमारा कि कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं, तो बताइए रेखांकित पद इनमें, रेखांकित पद इसमें क्या है? तो इसमें हमारा रेखांकित पद क्या हो जाएगा? गुणवाचक विशेषण नहीं, सार्वनामिक नहीं। इसमें देखते हैं हम लोग। अगला हमारा अनिश्चित संख्यावाची विशेषण, तो सही आंसर क्या होगा हमारा? Option number D. अगला क्वेश्चन हमारा कि गली के प्रारंभ से दूसरा घर हमारा है, तो दूसरा घर हमारा, इसमें पूछ रहा है रेखांकित पद क्या है? रेखांकित पद देखिए हमारा है क्रमवाचक। ये क्रम है ना, पहला दूसरा तीसरा, ये क्या है? ये क्रम है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा हमारा? क्रमवाचक विशेषण। फिर हमारा कि राम बहुत होशियार बालक है, इसमें रेखांकित पद क्या है? देखिए रेखांकित किसी में नहीं है, इसमें है होशियार। ठीक, तो होशियार क्या है? होशियार एक गुण है, होशियार होना किसी का एक गुण है। तो यहाँ पे क्या होगा? विशेषण। होशियार क्या है? एक विशेषण है। ठीक, तुम्हारा घर सुंदर है, तुम्हारा घर सुंदर है, इस वाक्य में रेखांकित पद क्या है? तो तुम्हारा घर सुंदर है, इसमें कोई वाक्य ही रेखांकित नहीं है। ठीक, फिर हमारा नीली साड़ी में प्रयुक्त विशेषण शब्द कौन सा है? तो देखते हैं इसमें कौन सा विशेषण है। इसमें हमारा हो जाएगा गुणवाचक। साड़ी कैसी है? नीली है। ठीक है, फिर हमारा ईमानदार या पद विशेषण का भेद है। ईमानदार एक जो है यह कौन से विशेषण का भेद है? इसमें हमारा हो जाएगा गुणवाचक। ईमानदार होना या बेईमान होना किसी का गुण होता है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा विशेषण के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? संज्ञा की विशेषता बताता है। ठीक है, फिर हमारा अर्थ सीमित करता है, सही है। संज्ञा का बोध, संख्या क्या बोध कराता है, तो हमारा सही आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी। फिर हम लोग बात करते हैं चारों लड़के बदमाश हैं, इसमें रेखांकित पद का क्या मतलब है? रेखांकित पद क्या है? ये एक समुदाय, क्योंकि दो लोग से ज़्यादा अगर वहाँ कहीं कोई हो रहा है तो वहाँ पे क्या हो जाएगा? एक समुदाय हो जाएगा। तो क्या है? चारों लड़के बदमाश हैं। ठीक, उसके बाद है हमारा कि विशेषण के चारों भेदों के सामने शब्द दिए गए हैं, जिसमें से एक शब्द सही नहीं है उसका चयन करिए। तो देखते हैं गुणवाचक विशेषण सुगंधित होना गुण है, सही है। परिमाणवाचक विशेषण 2.5, ठीक है, सही है। संख्यावाचक विशेषण, संख्यावाचक में देखिए 1 2 3 आएगा, ना कि कोई आएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा हमारा सही आंसर क्या होगा? Option number C. अगर संख्या है तो उसमें आएगा जैसे हो गया। एक या दो, जैसे 3 लड़के, 4 लड़के, ये सब आएगा, ना कि कोई आएगा, ठीक है। अगर कोई आ जाता है तो वहाँ पे क्या होता है, सार्वनामिक विशेषण, जिसमें यहाँ पे बोध किया जाए या वह, जानते ही हैं आप सर्वनाम के बारे में, ठीक है, संज्ञा के बदले जिन शब्दों का हम लोग प्रयोग करते हैं। फिर हमारा इनमें से किस वाक्य में गलत विशेषण का प्रयोग किया गया है, तो देखते हैं कविता परिश्रमी युवती है, सही है, युवती कैसी है, परिश्रमी है, तो इसमें विशेषण क्या होगा हमारा, परिश्रमी। फिर हमारा प्रबुद्ध जनों से हमारी अपेक्षा है, यह सरकारी महिलाओं का अस्पताल है। हमारा इसमें सही आंसर क्या होगा, यह सरकारी महिलाओं का अस्पताल है, ठीक है, यह सरकारी अस्पताल महिलाओं का होगा, ना कि यह होगा कि यह सरकारी महिलाओं का अस्पताल है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दोनों शब्द किस प्रकार का संख्यावाचक विशेषण है? दोनों की अगर हम लोग बात करें तो यह समुदाय बोधक है। दोनों कैसे हैं? समुदाय बोधक। फिर हम लोग बात करते हैं गीला क्या है, गीला किस प्रकार का विशेषण है, तो यह हो जाएगा हमारा गुणवाची विशेषण। गीला, सूखा, ये सब क्या हो जाएगा, गुणवाची विशेषण। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि निम्नलिखित शब्दों में से विशेष शब्द चुनिए। तो बताइए इसमें से विशेष क्या होगा, इसमें हमारा विशेष क्या होगा, इसमें हमारा आकाशीय तो नहीं है, आकाश, आकाश हमारा विशेष होगा। और इस कैसे विशेष होगा, अगर हमको आकाश की विशेषता बतानी तो हम लोग क्या कहेंगे, नीला आकाश, ठीक है, आकाश कैसा होता है, नीला आकाश, ठीक है। तो ये नीला क्या हो जाएगा, ये विशेषण हो जाएगा, लेकिन आकाश क्या है इसमें, विशेष है। अगला क्वेश्चन हमारा कि उच्चतर तुलनात्मक विशेषण की अवस्था इनमें से कौन सी है। तुलनात्मक विशेषण की यहाँ पे बात कर रहा है तो इसमें विशेषता होगा उत्तरावस्था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सवा और ढाई किस प्रकार का विशेषण है? सवा और ढाई किस प्रकार का है, तो अपूर्णांक बोधक। अब देखिए पूर्णांक क्या है, अगर हमें 1 2 3 मिल जाए, लेकिन अभी हमको ढाई लिखना है तो हम क्या लिखेंगे, 2 सही 1/2, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा अपूर्णांक बोधक, ठीक, क्या हो जाएगा, अपूर्णांक बोधक। अगला क्वेश्चन हमारा कि राम की अपेक्षा श्याम अधिक बुद्धिमान है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? इस वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है, तो तुलनावाची। यहाँ पे क्या है, अगर आप देखें इसको तो ये क्या है, कंपैरिजन है एक। राम की अपेक्षा श्याम अधिक बुद्धिमान है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तुलनावाची विशेषण, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा, प्राचीन भारत का इतिहास रोचक है, इस वाक्य में विशेषण विशेष्य की संख्या कितनी है? क्या है हमारा प्राचीन भारत का इतिहास, तो देखते हैं, एक तो है भारत और वो कैसा है, प्राचीन, ठीक है। दूसरा इतिहास कैसा है, रोचक, तो इसमें हमको दो विशेषण और दो विशेष्य मिल रहे हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा, इस गाय का दूध बहुत मीठा है, इस वाक्य में प्रविशेषण शब्द कौन सा है, ठीक। तो देखते हैं इसमें प्रविशेषण क्या है, बहुत मीठा है। पहली बात तो दूध क्या है, मीठा है। अब इसमें भी एक और विशेषण लगा दिया तो ये क्या हो जाएगा, प्रविशेषण हो जाएगा, ठीक, क्यों? क्योंकि विशेषण की भी विशेषता बता रहा है ये। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर बैठकर शिला की शीतल छांव, इस पंक्ति में विशेषण और विशेष शब्द को चुनना है। तो देखते हैं कौन सा सही होगा इसमें। ठीक, पहला है हमारा, इसमें देखिए दिया है उत्तुंग शिखर, शिखर कैसा? उत्तुंग है, और जो छांव है वो कैसी छांव है? शीतल छांव है। तो हमारा क्या होगा? आ और बा दोनों विशेषण विशेष्य हैं। नेक्स्ट है हमारा कि नीचे जल था ऊपर हिम था, एक तरल था एक सघन, इस पंक्ति में सही विशेषण विशेष्य का युग्म कौन सा होगा? तो इसमें कोई भी नहीं होगा। ठीक है, इसमें हमारा सही आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। अगला हमारा वह श्रेष्ठ उपासक है, इस वाक्य में विशेष्य क्या है? ठीक, तो इसमें हमारा विशेष्य क्या होगा? सार्वनामिक विशेष्य होगा, यहाँ पे हो जाएगा वह। अगला हमारा यह गाय अधिक दूध देती है, इस वाक्य में अधिक विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है? तो अधिक विशेषण किसकी विशेषता बताएगा? ऑब्वियस सी बात है, दूध दे रही है तो किसके विशेषता होगी? दूध की। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? उत्कृष्ट, निकृष्ट, धृष्ट और विषाद। हमारा सही आंसर क्या होगा? विषाद विशेषण नहीं है। एंड अगला क्वेश्चन भी हमारा है कि कौन सा विशेषण नहीं है? सज्जन होना क्या है? विशेषता है। दुर्जन होना भी, सुकुमार, मानस विशेषता नहीं है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? Option number D. तो ये थी हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एंड इसके साथ साथ हम लोग जो भी हमारे हिंदी के चैप्टर्स हैं उन सभी को हम लोग इसी तरह से क्लियर करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.